जेहिं दोस्तों मैं किशन चंद आप सबका स्वागत करता हूँ चलिए शिरू करते हैं आज के डिफेंस समाचारों को बढ़ते पहले डिफेंस अब्रेट की तरफ भारत फोर्स के मानेशिंग जरेक्टर बाबा कल्यानी ने कहा कि 2030 तक भारत को वो दुनिया में तोप खाने क नमबर वन निर्माता बनाएंगे हाला कि उनकी तरफ से बयान तबाया है जब भारत का जो डिफेंस एक्सपोर्ट है वो लगातार बढ़ रहा है और भारत ने आर्टलरी कंस ड्रोन्स और राइफल्स को भी एक्सपोर्ट किया है यहीं बाबा कल्यानी ना आगे बताए कि दुनिया के जो टॉप तीन आर्टलरी एक्सपोर्टर हैं उनमें हम लोग शामिल होना चाते हैं और हम इस वक्त इस बिजनेस में नमबर वन भी हैं इसलिए हमारा लक्ष है कि आर्टलरी के छेतर में हम सबसे भैतर तकनीक के साथ दुनिया के सबसे बड़े निर्याता बने केलावा बाबा का लियानी ने इस एक्सपोर्ट प्रोसाहन के लिए आत्मिरबर भारत और मेकिन इंडिया को एक बड़ा क्रेडिट दिया है चलिए बड़ते नेक्स्टप डीट की तरफ भारतिय वायु सेना के प्रमुक एयर चीफ मार्चल विविक राम चौधरी जी ने ह रहा कि भारतिय वायु सेना ने एक्टिवली इस समस्या पर फोकस किया और अब जो स्वदेशी करण है उस पर हमारा फोकस इस तरीके से हो गया है कि हमने विमानों के लिए जो मेहत्रपुन कॉंपनेंट्स हैं उनका निर्मान शुरू करती है और इस पहल में इस पैर पार् पर बहुत ही कम इंपक्ट पड़ा है हाला कि विवेकराम चौद्री जी ने इस बात को भी एक्सेट किया है कि कुछ जो रश्यन सिस्टम्स हैं उनकी आपूर्थी में एक व्यवधान का सामना तो करना पड़ा है हाला कि उन्होंने किसी प्रणाली का नाम नहीं लिया लेकि कि इंडियन एफोस एक्टिवली यानि कि सक्रियर रूप से इन कम्यों को एड्रेस कर रही है और इस पेर पार्स के लिए सुदेशी आप्शन्स विक्सित करने के लिए इस्थानिय कम्पनियों के साथ भी सयोग भारतिवाई से ना कर रही है ये एक लॉंग टम उदेश्य भी है हमारा जो भारत बरते नेक्स अब्रेट के तरफ जो कि BMD फेस टू प्रोग्राम को लेकर आ रही है हाली में कुछ सटलाइट तस्वीरे सामने आई है जिसमें देखा गया है कि भारत के IT सेंटर बैंगलूरू के उत्तरपूर में एक नए रडार पर काम चल रहा है और हैदराबाद को बैलस्टिक मिसाइल हामलों से बचाने के लिए डिजाइन की गए इंटरसेप्टर मिसाइलों को रखना है हाला कि इसके बारे में जादा जानकारी सामने नहीं है लेकिन कुछ रिपोर्ट्स बताती है कि यह जो साइट है उसका डूल परपस हो सकता है यानि चुरक्षा के लिए जिमेदार है यह डूम शेप्ट का स्ट्रक्चर यानि कि गुमबद की आकार की सनरशना सौट फिश रडार का एक बहुत लंबी दूरी का संसकर्ण हो सकता है जो कि इस्राइली ग्रीन पाइंट टेकनोजी पर आधरीत है और इस रडार का इस्तेमाल इ हैदरबाद, चैन्नाई और कोलकता जैसे जो प्रमुक शहरें उनको शामिल करने के लिए अपनी सुरक्षा कवच का विस्तार करना है और यह अधिक मजबूत नाशनल मेसाइल डिफेंस सिस्टम की दिशा में एक मेहत्वपून कदम का प्रतीक है चले वर ते नेक्स अपड शम्ता काफी बढ़ जाएगी दरसल DRDO एक कटिंग एच लो अब्जर्वर एक्टिव एलेक्टोनिकली स्कैन्ड एरे यानि कि आईसा सीकर को तयार करेगा और इस एडवांस टेकनोजी में रडार सिकनेचर को कम करने के लिए विशेश कोटिंग और आकार को भी शामिल किया और अधिक सटिकता के साथ हाई वल्यू टार्गेट्स पर हमला करने के अनुमती देती है ये पूरी मिसाइल प्रणाली अभी डबलमेंट के स्टेज पर है यानि कि विकास के अधीन है और साथ ही ये भी कहा जा रहा है कि ये एक लंबी दूरी की मिसाइल होगी करीबन 200 किल आनवाला एक हत्यार होगा जिसे की गहरे हमले वाले मिशनों के लिए डिजाइन किया गया है यही नहीं ये जो वेपन है उसे एक्स्ट्रीम कंडिशन में ऑपरेट करने की योजना बनाई गई है जिससे की ये अलग-अलग वातावरण में अपनी प्रभाव शीलता को सुन अलग होगा इसके लावा इसमें कोटिंग भी की जाएगी जो कि इस में साहिल को दुश्मन के द्वारा डिजट करना काफी कठिन बना देगी और भारत लंबी दूरी से ही दुश्मनों को खत्म कर पाएगा बहुत चीजें दोस्तों जिस पर भारत काम कर रहा है समय के साथ तो चीजें सामने आती हैं अदर्वाइस तो कई पर योजनाएं हमारी गुप्त हैं जिने पब्लिक डोमेन पर कभी बताया नहीं जाता है चलिए बढ़ते नेक्स अप्डेट की तरफ दोस्तों हाली में दोस्तों मैंने आपको डिफेंस अप्डेट में बताया था कि भारतिय वाई सेना अब अस्त्रा मार्क 3 एर टो एर में सायलों को शामिल करेगी बजाए अस्त्रा मार्क 2 की जगा अब यहां पर भारतिय वाई सेना की तरफ से भी एक क्लैरिफिकेशन आया है स्पस्टी करना है जिसमें उन्होंने कहा है कि ऐसा कुछ भी नहीं है कि भारतिय वाई सेना अस्त्रा मार्क 2 को छोड़ देगी जिसमें यह कहा जा रहा है कि यह केवल अफवा की बाते हैं दरसल अस्तर मार्क 2 और अस्तर मार्क 3 अभी अंडर डेबलमेंट में हैं और भारतिय वायू सेना इनकी अधिक संख्या में खरीद करेगी जब यह प्रोडक्शन में आ जाएंगी अगर अस्तर मार्क 2 की अगर मैं आपको बात बताऊं तो यह कॉस्ट एफिशेंट यानि की एक लागत पर भावी डूल पर्स मोटर टेकनोजी का इस्तमाल करती है यानि की यह मैसाइल कम महेंगी होगी और इनकी बड़े बैमाने पर खरीद करना भारतिय वायू सेना के लिए यह अधिक खिफायती ऑप्शन भी होगा मतलब साफ है कि एक शक्तिशाली मिसाइल से अपने फाइटर जेट्स को लैस करना है वही दोस्तों जो रैम जेट पावर्ड अस्तरमाक 3 मिसाइल होगी इसकी रेंज 3,5 km के आसपास होगी और यह भारतिय वायू सेना को काफी लंबी दूरी से दुश्मन के खत्रों को बेसर करने में शक्षम मनाईगी हाला कि अस्तरमाक 3 काफी महंगी मिसाइल होगी यानि कि अस्तरमाक 2 जो है वो पहली पंक्ती के रूप में काम करेगी जो कि 160 km रेंज के साथ है और अस्तरमाक 3 लंबी दूरी के लिए काम करेगी और खास बात है कि अस्तरमाक 3 का इस्तेमाल दोस्तों लंबी दूरी से अवाक्स और जो फ्लाइट रिफिलिंग एरक्राफ्ट जैसे दुश्मनों के विमान है उन्हें निट्रिलाइज करने में किया चाहेगा बास साफ हुजा थी कि अस्तरमाक 2 और अस्तरमाक 3 मिसाइल है इंडियन एयर फोस के शस्त्रगार में अलग-अलग उद्देशों को पूरा करती है बढ़ते नेक्स्ट अप्रेट की तरफ दोस्तों इसके अलावा इसमें इन्हांस डिफेंस एड्स लगे हैं इसके अलावा इसका ह्यूमन मशीन इंटरफेज डिजाइन है जो की ऑप्टिमल पाइलेट परफॉर्मेंस के लिए होता है इसके अलावा टांच 5 के साथ भारत को कई ओफर मिल रहे हैं इसमें कि ये भी कहा जा रहा है कि आगे लॉंग टर्म में जो भी इसमें पैकेज अपग्रेड होगा जो की इस वक्ट चल रहा है वो भी भारत को दिया जाएगा और इंडियन वेरियंट वाले जो ये वाइटर जेट्स होंगे उनमें आमराम, अस्त्र, MIST, AIM-9L Side Winter Infrared, Homing Air to Air Missile और लेजर गाइड़ वेपन के अलग-अलग वेरियंट्स इसमें लगे होंगे आपको मैं बता दो कि Airbus का Eurofighter Tranche MRFA के लिए एक पाध्यकारी मामला हो सकता है दरसल मैं एक ची जॉर्प को बता दो कि जब भारत का पहले का जो MRCA Tender था उसमें Eurofighter Rafal से केवल कीमतों के मामले में पिछड़ गया था लेकिन टकनीक के मामले में ये Rafal से काफी अच्छा है बर्देन एक्स्ट अबरी के तरफ अपने anti-missile system और air defense systems के साथ exercise की है बगाएदाथ का एक वीडियो भी नोने जारी किया है दरसल मैं आपको बता दू कि चाइना इस बास से काफी tension में है कि भारत अपने Rafal fighter jetों को तैनात किया हुआ है और यही वज़ा है कि वो इस तरिके के अभ्यास कर रहा है ताकि वो Rafal fighter jet को माल गिरा सकें साथ ही चाइना के पास रश्या से मिलेवे S-400 सिस्टम भी है जिसे कि उसने तिबबत पर तैनात किया है चलिए बढ़ते नेक्स तरफ की तरफ सो अमारिका की तरफ से कहा जा रहा है कि भारत ने अपने modernization program के तैत रश्या के उपकरणों पर नर्भरता को कम करने के लिए कई कदम उठा है अमारिकी खुवी agency के निदेशक ने कहा कि पिछले साल भारत ने G20 के आर्थिक शिकर समयलन की मेजबानी की और खुद को एक वैश्विक शक्ती के रूप में प्रदर्शित किया यहीने उन्हें उन्हें कहा कि भारत का defense export भी जबरदस बढ़ा है और फिलिपिन जैसे दक्षनी चेंट सागर के साथ भारत ने हिंद परशान शेतर में अपनी साजिधारी बढ़ाई है यहीने भारत ने उस्टेलिया, फ्रांस, जापान और अमारिका के साथ अपने सर्योग को भी मजबूत किया है बात साफ हुजाती है दोस्तों अमारिका की तरफ से बयान इसलिए भी आ रहे हैं क्योंकि वो चाहता है कि भारत कहीं ना कहीं रश्या से हथियार खरीदना बंद कर दें हाला कि बात तो आगे के लिए बहुत अच्छी आता है लेकिन अमेरिका बिल्कुल भारत और रश्या को दूर करना चाहता है हर शेत्र में चलिए बढ़ते नेक्स अपने की तरफ यहाँ पर एक्स्टेंसिफ रिनोवेशन चल रहा है और यह अपग्रेड एयर बेस की शमताओं को बढ़ाने के लिए एक मल्टी प्रोलांग अप्रोच का प्रतिनित भी करता है जिसमें की नई भूमिगत यानि की अंडर ग्राउंड म्यूनिशन इस्टोरेज सुविधाओं का निर्मान भी शामिल है जो कि एयर बेस की हत्यार रखने की शमता को बढ़ाते हैं इससे भारतिय वायुसेना की अमारक शमता और तैयारियों को भी काफी ताकत मिलेगी यहीनि इसके अलावा बेस को एयर क्राफ्ट के लिए हार्डेन शेल्टर्स भी मिलेंगे जो कि दुश्पनों के हमले के खिलाफ महत्वपुन सुरक्षा प्रदान करते हैं चाबवा में तैनात भारतिय वायुसेना के फाइटर जेट्स और अटैक हेलिकॉप्टरों की यह सर्वाइबिलिटी को सुनिश्चित करेगा और यहीं ही चाबवा एयर बेस में अब नए रडार भी लगाए जा रहे हैं जो कि हवाई खत्रों का पता लगाने और ट्रैक करने की एयर बेस की शम्ता को मजबूत करेंगे और यह एक बड़ी भी सिचुरेशनल अवेरनेस भी प्रदान करेंगे जो की पूर्वी सिमाओं की सुरक्षकले काफी महत्तो पुन है चलिए बरते नेक्स अब नेरी की तरफ दोस्तों जाने की सीसी नोजल को सफलता पूर्वक विक्सित कर लिया है जो रॉकेट इंजन टेक्नोलजी में एक नई पहल की शुरुवात है साथ ही इस रोकेट की तरफ से कहा गया है कि इस हलके नोजल से अब रॉकेट की पेलोट शमता और जादा बढ़ जाएगी और इसे तिरुवन्द पुरमिस्तित विक्रम सारा भाई अंतरिक्ष केंद के द्वारा बनाया गया है बता दे कि इसके जरीए रॉकेट इंजनों के महत्वपून जो पारामीटर से उनको बढ़ावा मिलेगा इसमें थ्रस्टर लेवल, स्प्रेसिफिक, इंपर्स और थ्रस्टर वेट रेशो भी शामिल है और इनी बदलाओं से रॉकेट की पीलोट शमता में व्रद्धी होगी साथी इसनों ने बताया कि नोजल डाइवर्जेट बनाने के लिए कार्बन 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 कंपोजिट जैसे उननत मेटिरियल्स का स्तमाल क्या गया जो कि एक भैतर गुण परदान करते हैं यही नहीं इसके सबसे खास विशेशता यह है कि इसकी सिलिकॉन कार्बाइड की विशेश एंटी ऑक्सिडेंट कोटिंग है जो कि ऑक्सिडाइजिंग इन्वार्मेंट में इसकी ऑपरेशनल सीमा को बढ़ाती है और यह इन्वेशन अकिवर्ड थर्मल प्रेरी टेंशन को कम करेगा बलकि रॉकेट लॉंचिंग के दौरान होने वाली को रिजन अवरोध को भी बढ़ाएगा और इसका इस्तमाल विशेश रूप से PSLV के लिए किया जाएगा तो फिलाली अब इतक के टॉप डिफेंस अपडेट्स वीडियो के समन्द में कोई प्रश्च यब आपका कोई सवाले कमें शिक्षा में लिकर जरूर पूसकते हैं मिलता हो नए वीडियो के साथ चैनल दो सब्सक्राइब किजिएगा जैहेंद बंदे मात्रम